अब हमें एक और क्वेश्चन गिवन है। इसमें हमें दिया गया है कि हमारे पास एक जीपी है, उस जीपी की फर्स्ट थ्री टर्म्स का सम 16 के इक्वल है एंड नेक्स्ट थ्री टर्म्स का सम 128 के इक्वल है। तब हमें इस जीपी की first term, common ratio and N terms के सम की वैल्यू फाइंड करनी है। तो चलिए अब हम इसे सॉल्व करते हैं। यदि हम क्वेश्चन में देखें तो जीपी की first term and common ratio के बारे में हमें कुछ नहीं पता है। तो हम क्या करेंगे, माना जो क्वेश्चन में जीपी है उसकी फर्स्ट टर्म ए के इक्वल है और कॉमन रेशियो आर के इक्वल है। अब यदि हम इन दोनों वैल्यूज़ को यूज़ करके जीपी बनाएं तो वह कुछ इस प्रकार की होगी। अब हमें क्वेश्चन में गिवन है कि इस जीपी की फर्स्ट थ्री टर्म्स का जो सम है वह 16 के इक्वल है। यदि हम जीपी में देखें तो इसकी फर्स्ट थ्री टर्म्स हैं a, a into R and a into R square. तो जब हम यहाँ पे इनकी वैल्यूज़ रखेंगे तो हमें मिलेगा a plus a into R plus a into R square और यह जो वैल्यू है वह 16 के इक्वल है। अब यदि हम इस इक्वेशन के लेफ्ट हैंड साइड में एक कॉमन ले लें तो हमें कुछ इस प्रकार की एक इक्वेशन मिल जाएगी और माना यह इक्वेशन 1 है। अब हम क्वेश्चन में वापस से देखें तो हमें दिया है कि फर्स्ट थ्री टर्म्स के बाद में जो नेक्स्ट थ्री टर्म्स हैं उनका सम 128 के इक्वल है। तो नेक्स्ट थ्री टर्म्स कौन सी होगी, वो होगी ए आर क्यूब, ए आर की पावर 4 एंड ए आर की पावर 5। तो यहाँ से हमें मिलेगा a into R cube plus a into R की पावर 4 प्लस ए इंटू आर की पावर 5 और यह जो सम हमें मिला है उसकी वैल्यू 128 के इक्वल है। अब हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन के लेफ्ट हैंड साइड में a into R cube common ले लेंगे, तब हमें कुछ इस प्रकार की एक इक्वेशन मिलेगी। माना यह इक्वेशन 2 है। अब यदि हम इक्वेशन 1 एंड इक्वेशन 2 के लेफ्ट हैंड साइड में देखें तो जो ब्रैकेट में क्वांटिटी है 1 plus R plus R square वह कॉमन है। तो हम क्या करेंगे, हम इक्वेशन 2 को इक्वेशन 1 से डिवाइड कर देंगे, तब हमें इस प्रकार की एक इक्वेशन मिल जाएगी। अब यदि हम लेफ्ट हैंड साइड में देखें तो जो कॉमन फैक्टर है वह कैंसिल हो जाएगा, तब हमें मिलेगा R cube is equal to eight. जब हम इसे आगे सिंप्लीफाई करेंगे तब हमें आर की वैल्यू 2 के इक्वल मिलेगी। अब हम यह देख सकते हैं कि हमें जीपी का कॉमन रेशियो तो मिल गया है, तो अब हम जीपी की फर्स्ट टर्म फाइंड करते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, आर की जो वैल्यू है उसे हम इक्वेशन 1 में रखेंगे, तब हमें कुछ इस प्रकार की एक इक्वेशन मिलेगी, जिसे सिंप्लीफाई करने पर हमें ए की वैल्यू 16/7 के इक्वल मिलती है।
अब हम यह देख सकते हैं कि हमें ए और आर की वैल्यू मिल चुकी है। अब हमें क्वेश्चन में पूछा गया है कि गिवन जीपी के एन टर्म्स का सम क्या होगा। तो यदि किसी जीपी की फर्स्ट टर्म ए हो और कॉमन रेशियो आर हो, तब उसकी एन टर्म्स का जो सम है वह कुछ इस प्रकार से दिया जाता है। अब ए और आर की जो ये वैल्यूज हैं इन्हें हम इस इक्वेशन में रखेंगे, तब जीपी के एन टर्म्स का जो सम है वह कुछ इस प्रकार का मिलेगा। और जब हम इसे सिंप्लीफाई करेंगे तब क्वेश्चन में गिवन जीपी के एन टर्म्स का जो सम है वह हमें sixteen upon seven into two की पावर एन माइनस वन के इक्वल मिलता है।